है हलो फैंटस बैसी इस चैनल में आपका आर्दिक स्वक्त है अगर आप इस चैनल पर ने पिए जाकर आपने अभी तक इस अनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो आप हमारी चैनल वेशी कॉंप इस प्रम कर दिजिए और पास यह जो बहूने इसको प्रेस कर दिजिए इसे मेरे आने वाले वीडियो के नोटिशन आपको जाता मिलते रहेंगे और आप वीडियो को आसानी से देख पाएंगे तो हम चलते हैं आज के वीडियो के तरब आज के वीडियो के टाइटल हमारा है कि हम कैसे एक्सल में बारकोड यूज कर सकते हैं ऐक्सल में अगर हमें बारकोड यूज करना है तो शमसे पहले एक्सल ओपन होपन करनी बढ़ेगी और हमें कोई भी वेल्वी अबढ़ेगी हमें क्रिक सेरो करने ऐस बैसी Aldi करने की ला अब जैसे हमें 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 इसका हमें बनाने हैं और भी हम डूपचा टाइप कर लेते हैं 123 ABCD ABCD 456 जाकि और भी कुछ हम टाइप कर लेते हैं 12345 ABCD E यहांद और हम कर लेते हैं 1231212 BV 34CD 45EF कुछ भी टाइप कर लेते हैं 10 रिजिट में दिलेते हैं सबकुछ ठीक है यह हमारा डेटा है नौर्मल हमने वैलिग ली है इसको महाई कोड में टाइप कर लें तो बार कोड में करने के लिए हमें सबसे पहले एक फॉर्मॉला ड्योप करना बढ़िएगा इकवल भी पर आपस 10% प्रेक्ट को बंद करेंगे फिर double inverted comma पिर एंटर करेंगे तो जो वील्ली होगी वह वाल सामने होगी इसको पकड़के खैंचि देंगे या को भी बैठ जोगी होगा वो कर लेंगे तो यह जो वील्लीु आएगी वह फॉर्मुल इंआएगी अब हमें इसे बार के लिए कुछ नहीं दोस्तों आपको यहां पर जाना है और यहां पर लिखना है आईडी ओटोमेशन यह देखिए आईडी ओटेशन एक पॉंट है आईडी ओटोमेशन आईडी ओटोमेशन आप चुछ यहां जैसे आप इस पेक तीड करेंगे तो यह जो आईडी ओटोमेशन आपको शोखोगा जो आपने विल्यू इंसेट की है वह वार्कोर्ड में कर्ण हो जाएगी आप इसको वार्कोर्ड में यूज कर सकते हैं सिंपल तरीक है जो वैल्यू आईडी ओटोमेशन ड्वेशन में विल्यूब करणे के लिए एक्साइट है असाइडी ओटोमेशन दोसकोगों तो आप अपर जाके आपको फूचे नहीं करना यह जो दाउंडोर बटन दिख रहा है इससे आपको क्लिक कर रहा है इससे जो है यह ओड्ड हो जाएगा डाउंड होने के बाद में दोस्तों आपको इसको इसको इंस्ट्रॉल्क करना बड़ेगा जैसे जिफ फाइल में होगा इसको राइट क्लिक करके एकश्टरक्त करने बढ़ेगा इसको अपित करने दोस्तों वह यह जो आच में दिख रहे आपको इसको आपको इंस्टोल करने के लिए दोस्तों है आपको इसपे डबल क्लिक करना है tray और येज इस वेश्व हमेरे Robbie प्र आई एक्सेट दे अग्रिमेट, फिर next पे क्लिक करना है आपको, फिर next, फिर next, next, आगर आपको create desktop आइकन करना है तो आप कर सकते हैं, या आप इसको खाली भी छोड़ सकते हैं, फिर next, फिर install, फिर next, फिर finish, इसको करने से दोस्तों, जो id automation font है, वो आपके system में install हो और आप इसको यूज कर सकते पाएंगे तो उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद माया होगा और इसका जो लिंक है इसका में डिस्क्रिप्सिंट बोक्स में इसको डाल दूँगा जहांसे आप सिधा क्लिक करके उसको डाउनलोड कर पाएंगे तो उम्मीद है दोस्तों आपको अच्छे सी वीडियो समझ भाया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक कर सकते हैं और आपने अभी तर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल पर जाहिए और सब्सक्राइब कर लिए पास में दूबह लेक कर दोस्तों